वस्तूओं को अलग-अलग दिशाओं से देखना भाग 3 Different Views of 3D Objects Part 3 आज हम जानेंगे कुछ ऐसी वस्तूओं के बारे में जिनका Top View, Side View और Front View एक जैसा होता है और क्या सिर्फ तीन व्यूँ से पूरी वस्तूओं का आकार पता लगाये जा सकता है वंदना कल में अलग-अलग वस्तूओं के Top View, Side View और Front View बना रही थी मुझे कुछ ऐसी वस्तूओं मिली हैं जिनके आकार के बारे में तुम आसानी से नहीं बता पाओगी अच्छा फिर तो बहुत मज़ा आएगा, दिखाओ ये देखो अरे ये सभी व्यू तो वृत्त के आकार में ही है ऐसा कैसे हो सकता है? क्या ये वाकई किसी वस्तूओं की ड्रॉइंग है? हाँ, और ये बहुत आसानी से मिल भी जाती है ऐसा कैसे हो सकता है? हर वस्तु के तीनों व्यू अलग-अलग होने चाहिए अरे मेरे पस ऐसी एक और ड्रोइंग है जिसमें एक ही वस्तु के तीनों व्यू एक ही जैसे है वो भी दिखाओ ये देखू ये सभी तो एक वर्ग के आकार में है और वो भी एक ही नाप के हाँ अब बता कर दिखाओ चलो पहले दूसरी ड्रोइंग से शुरू करती हूँ जिसमें सभी एक वर्ग के आकार में है ठीक है ये रही उसकी ड्रोइंग मैं इसको बनाने के कोशिश करती हूँ सबसे पहले इसके टॉप व्यू को बना लेते हैं अब इसके फ्रंट व्यू को और अब आखिर में इसके साइड व्यू को बना लेते हैं ओ ये तो एक बॉक्स है बहुत अच्छा मुझे तो लगा था तुम बता ही नहीं पाओगी अब तो मुझे व्रत्ताकार ड्रॉइंग का भी आइडिया आ गया है अच्छा बताओ ये एक बॉल है देखो बॉल को कहीं से भी देखे एक ही जैसे दिखाई देगी अरे वाँ ये तो तुमने बिना ड्रॉइंग के ही बता दिया हाँ बॉक्स के बिना इसको बता पाना बहुत कठिन होता अच्छा हुआ तुम आज ये ड्रॉइंग लेकर आई नहीं तो मुझे कभी समझ ही नहीं आता कि कुछ ऐसी वस्तुएं भी होती हैं जिनके सभी व्यू एक जैसे लगते हैं पर मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है क्या? किसी वस्तु का साइड व्यू बनाने के लिए सिर्फ दाई व्यू ही क्यों बनाते हैं बाया व्यू क्यों नहीं बनाते? हो सकता है इसकी जरूरत ही ना पड़ती हो इन तीन व्यू से बाकी व्यू पता लग जाते होंगे शायद नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा होता होगा एक काम करते हैं, तुम किसी वस्तु के तीम व्यू मुझे बना कर दिखाओ मैं उनसे वस्तु बाई तरफ से कैसी दिखती है, वो बताऊंगी ठीक है, मैं कोई ऐसी वस्तु की ड्रॉइंग बनाऊंगी, जो दाए और बाई तरफ से अलग हो ठीक है, बनाऊ ये देखो, और बताऊ ये क्या है देखने दो, इसका फ्रंट व्यू देखकर तो ये एक आयत जैसा लग रहा है अब इसका साइड व्यू देखते हैं साइड व्यू से देखने से ऐसा लग रहा है, जैसे दो आयत पास पास रखे हुए है अभी तक तो मैं नहीं बता सकती कि इसका बाया व्यू क्या होगा अब इसका टॉप व्यू दिखाओ, ये तो एक आयत है जो साइड से कटा हुआ है अब तुमने तीनो व्यू देख लिए, अब इसका बाय तरफ का व्यू बनाने की कोशिश करो पहले मैं इसको 3D में बनाने की कोशिश करती हूँ अब तो मैं आसानी से इसके बाय तरफ के हिस्से को ड्रॉ कर सकती हूँ देखो, ये इस तरह बना पहले एक बड़ा आयत और फिर से एक छोटा आयत तुम दाए व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू से बाया व्यू बना पाई शायर इसलिए किसी वस्तू से सिर्फ तीन व्यू ही काफी होते हैं हाँ, मुझे भी यही लगता है चलो, लंज टाइम खत्म होने वाला है, जल्दी से खाना खा लेते हैं आज आपने सीखा कुछ ऐसी वस्तूओं के बारे में जिनका टॉप व्यू, साइट व्यू और फ्रंट व्यू एक जैसा होता है और सिर्फ तीन व्यू से पूरी वस्तूओं का कार पता लगाये जा सकता है